दोस्तो इस वीडियो में हम आपके साथ 10 मिनिट रूल शियर करने वाले हैं और आपको ऐसी 10 मौनिंग हैबिट्स बताने वाले हैं जिने आप रोज सिर्फ 10 मिनिट भी करोगे तो आपकी ब्रेन पावर इंप्रूव होगी आप दिन बर लेजी फील नहीं करोगे आप प्रोक्रेस्टिनेशन की आदत से बाहर निकल पावगे और आप फिजिकली एन मेंटली हेल्दी फील करोगे अगर आप सारी हैबिट्स एक साथ फॉलो करना चाते हो तो बहुत बढ़िया लेकिन ऐसा करना ज़रूरी नहीं है बलकि आपको सिर्फ इस वीडियो को लास तक देखना है और वही हैबिट्स को चूज करके फॉलो करना है जो आपको आपके लिए बैस्ट लगती है तो आप हमें कमेंट्स में बताएगा जरूर कि कौन सी हैबिट्स है जिनने आप डेली 10 मिनिट फॉलो करने वाले हैं तो आई ये शुरू करते हैं दोस्तों क्या आपको पता है कि हमारे ब्रेन में 70% सिर्फ पानी होता है और अगर हम दिन भर में या सुबह उठते ही जरूरत के अनुसार इनफ पानी पीते हैं तो यही वाटर हमारे ब्रेन और हमें दोनों को एनरजाइस्ट कर सकते हैं एक्चुली होता ये है कि लगातार 7-8 घंटे सोने के दौरान पानी ना पीने से हमारी ब्रेन और ब्रेन बोडी डिहाइडरिशन की पानी जरूर पीजिए ऐसा करने से आपकी बोडी में मेटाबॉलिज्म बूस्ट होगा और ये पानी आपकी बोडी से टॉक्सिंस को खतम करने में मदद करता है अब आप चाहें तो इस पानी में लैमन भी एट कर सकते हैं जोकि ऑप्शनल है लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपको ये पानी बिलकुल आराम-ाराम से पीना है और हम आपको एक और बोनस टिप देना चाहेंगे जो हम खुद भी फॉलो करते हैं और वो ये है कि आप एक कॉपर याने कि तामे के जग में रात को पानी रखिए और सुबह उटके उस पानी को एक या दो ग्लास खाली पेट पीजिए इसके काफी फायदे हैं अगर आपको सुटेबल लगे तो ही करिए वरना आप नॉर्मली भी सुबह बोटल से एक या दो ग्लास पानी पी सकते हैं अगर आप वर्ल्ड को चेंज करना चाते हो तो सबसे पहले शुरुआत आप अपने बिस्तर को ठीक करने से करिए इवन डेविड गॉगिन्स जिनने वर्ल्ड का वन आफ दा टुफेस्ट मैन माना जाता है हमने रिसेंटली उनकी बुक जिसमें हमने जाना कि इवन डेविड कॉगिन्स को भी जब अपने पुरानी लूजर सेल्फ को छोड़ के खुद को और अपनी लाइफ को इंप्रूव करना था तो उन्होंने शिरुवाद सुबह उटके सबसे पहले अपने बैड को ठीक करने और बिस्तर बनाने से की थी क्योंकि इसके पीछे एक साइकॉलोजिकल रीजन है तो अभी इसे मिलिटरी में भी फॉलो करवाया जाता है तो सुबह उटता ही अपना बिस्तर बनाने से आपके ब्रेन को सिगनल मिलता है कि आपने दिन का पहला टास्क कंप्लीट कर लिया है और ऐसा करना फिर आपको दिन के बागी के टास्क को भी कंप्लीट करने के लिए मोटिवेट करता है ये एक habit आपको subconsciously and psychologically impact करती है क्या आपको पता है कि आपका music टेस्ट आपकी personality शो करता है और सिर्फ कुछ दिर किसी particular type का music आपके mood को और पूरे दिन को अच्छा या बेकार भी बना सकता है जो कि आपने sadness में sad गाने सुनने के बाद sad mood करके experience किया होगा या parties में loud and energetic गाने सुनके energized feel करके वो इसलिए क्योंकि इसके पीछे एक psychological reason है और वो है कि music के according mood change होना तो अगर आप दिन की शुरुआत में सिर्फ 10 मिनट भी कोई भी positive, calm या अच्छा instrumental music सुनते है तो ऐसा करना आपके mood को उसे के according calm, positive, happy या motivated feel करवाएगा पर आपको सुबह rock music या कोई aggressive और loud music नहीं सुनना है बलकि आपको कोई अच्छा song, calm music या instrumental सुनना है बाकी rock, hip-hop या other music आप दिन में कभी भी सुन सकते हैं लेकिन सुबह सुबह नहीं अगर आप दिन के शुरुआत में inspired, motivated and positive mindset चाहते हैं बैस्ट वे है कि आप दिन के शुरुआत में कुछ successful and inspiring लोको की बातें अपने दिमाग में डालें जो कि आप उनकी books या articles से जान सकते हैं जरूरी नहीं है कि morning में एक घंटे आप book पड़ो अगर आपको पसंद है तो बात अलग है वरना आप सिर्फ 10 मिनट भी अच्छा कुछ पढ़ते हैं तो उससे आपका mindset डे की starting में ही अच्छा हो जाएगा Actually हर book का हर chapter inspiring नहीं होता तो दोस्तों इसे आसान बनाने के लिए हम आपको एक book सज़ेस्ट कर रहे हैं जिसे हम खुद भी पढ़ते हैं वो है Dr. Robert H. Schuller की book Life Changers, Dreamers and Doers इसमें काफी सारी stories and chapters सिर्फ एक एक या दो दो pages की हैं तो आप daily एक new story पढ़ पाओगे और सिर्फ एक या दो pages में stories खत्म होने से आप आसानी से रोज 10 मिनट में कोई भी chapter खत्म कर पाओगे और ये सभी stories बहुते inspiring होती हैं जो आपको morning motivation देने के लिए काफी है ज्यादा तर लोगों के लिए 10 मिनट्स भी meditation करना या अपने दिमाग को शान्त रखना मुश्किल होता है लेकिन वहीं डीप ब्रीधिंग करना सभी के लिए easy है तो आपको सुबह 10 मिनट्स के लिए डीप ब्रीधिंग करनी है यानि के breathe in and breathe out करके गहरी सांसे लेनी है जिसके काफी फायदे हैं जैसे के calmness and peace महसूस करना focus and concentration improve होना stress, anger और anxiety कम होना साथी energy level boost होना और भी कई benefits है तो अगर आपका mind पूरे दिन भर stress, overthinking and anxiety में रहता है और focus की कमी है तो आपके लिए ये deep breathing बहुती फायदे मन्द होगी क्योंकि इसके mentally and physically दोनों ही एरियाज में काफी फायदे हैं आप इस breathing exercise को ठीक से internet के मदद से सीख सकते हैं और्टोपेडिक सोजन ग्लैंज ये कहता है कि सिर्फ कुस दिर proper अच्छे से stretching करना आपकी bones and joints की injury के chance इसको कम करता है आपके muscle growth होती है muscle pain कम होता है साथी blood pressure को अच्छा और brain में oxygen पहुचाता है अगर आप पूरे दिन बर laziness feel करते हैं या body में pain महसूस करते हैं तो सिर्फ 10 minutes की stretching आपको इसे दोर करने में आपकी help कर सकती है तो अगर आप सुबह उटके सिर्फ 10 minutes भी proper stretching करते हो जिसमें आपकी body का हर एक part अच्छे से stretch हो रहा है तो आप पूरा दिन flexible and active feel करोगे या बाकी चीजों की तरह ही हम humans के लिए भी sunlight लेना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि sunlight हमारे mood को affect करने के साथ ही हमें vitamin D देती है और तो और sunlight brain में serotonin नाम के chemical के production को भी increase करती है जिसे happy hormone भी कहा जाता है साथी सूरज के किरने हमारी brain के general cognitive function को भी positive way में affect करती है जो के हमारे mood को stable रखने के साथ ही improve भी करता है लेकिन आप इन सबको avoid कर सकते हैं सिर्फ 10 minute sunlight लेके अगर सर्दी नहीं है तो सुबह सुबह ठंडे पानी से नहाना आपको पूरी तरह से जगाने में और laziness खत्म करने में कारगर साबित होता है और यह आपके mind को clear करता है और आपके energy level को भी boost करता है तो अभी इसे worldwide काफी productivity coaches promote करते हैं क्योंकि cold shower लेने से researches में देखा गया है कि cold shower हमारी body में white blood cells के count को increase करता है और यही white blood cell हमारी body को बिमारियों और jumps आदी से protect करते हैं लेकिन worldwide कुछ most productive लोगों का cold shower को लेने के पीछे एक ही purpose होता है वो है ज़्यादा energized body, mood and mind अगर आप चाते हैं कि आपको हर दिन वैसा ही जाये जैसा आप चाते हैं तो आपको day planning की habit रोज follow करने चाहिए तो हर सोबह आप 10 minutes दीजे आपके day को plan करने के लिए ऐसा करने से आप कोई भी चीज भूलेंगे नहीं और अपने कामों और habits को एक sequence and order के साथ follow कर पाएंगे और planning करना आपके chances बढ़ा देता है आपके daily कामों को definitely complete करने का क्योंकि ये आपकी brain को organized and discipline रखता है और आपको अपनी ये list को आपको एक paper पे लिखना चाहिए बजाए phone के क्योंकि phone आपको distract भी कर सकता है और paper पे task के आगे complete का check mark लगाने से एक satisfaction भी मिलती है और even आप चाहे तो आप ये 10 minutes की planning एक रात पहले दूसरे दिन को advance में plan करने के लिए भी कर सकता है को आपके हिसाब से suitable लगे आप मेंसे ज़्यादा तर लोग सोने से पहले या सुबह उटने के बाद जो चीज़ करते होंगे वो है अपने phone को use करना दोस्तों अकर आप अपनी life में really कुछ बड़ा और अच्छा अच्छेव करना चाहते हैं तो please हर दिन के starting में सिर्फ खुत पे और अपनी life पे reflection डालने की habit डालिए याने कि आप daily 10 minutes peaceful mind के साथ खुत के बारे में अपनी life के बारे में अपनी goal and life purpose के बारे में जरूर सोचिए और ये देखिए कि आपकी अभी आपके life goals के according कैसी performance है डेली सोचिए कि मेरा आज का दिन कैसा जाना चाहिए और मैं कैसे आज का अपना ये दिन अच्छा बना सकता हूँ आप कुछ से deep questions पूछिए ऐसा करना आपको life में clarity and self awareness देगा तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लेगी तो वीडियो को like और subscribe बटन पे क्लिक करके इस चैनल को ग्रो करने में support करो